आपराधिक गतिविधियों से हटकर समाज सेवा के जरिए अपनी छवि सुधारने का प्रयास कर रहा रंजीत सफेलकर तीन शिक्षा संस्थानों का अध्यक्ष बनकर सात स्कूलों का संचालन कर रहा था। यह खबर प्रकाशित होने के बाद पुलिस ने सभी संस्थाओं से सफेलकर की नियुक्ति के बारे में जानकारी मांगी। सभी संस्थाओं ने उसे पद से हटाने की सूचना पुलिस को दी है। शातिर और ढीठ है और उसे सच उगलवाने में पुलिस को काफी कसरत करनी पड़ रही है। इसी बीच जानकारी मिली है कि वह और उसके साथी इशाक मस्ती का भी गेम करने की फिराक में थे। इशाक और छोटू बागड़े के जरिए ही सफेलकर ने मनीष श्रीवास का अपहरण कर पाया था। उसे पावन गांव परिसर में स्थित खेत में ले जाकर मार डाला था। इशाक और मनीष करीबी दोस्त थे, लेकिन पैसों का लालच देकर सफेलकर ने उसे अपने गिरोह में शामिल कर लिया। लेकिन मनीष भतीजे से वफादारी निभा रहा था। शहर पुलिस ने मनीष श्रीवास हत्याकांड सुलझाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। इशाक जानता था कि आज नहीं तो कल उसकी गिरफ्तारी होने वाली है, इसलिए वह खुद पुलिस के समक्ष पेश होने की तैयारी में था। सफेलकर को डर था कि पुलिस के हत्थे चढ़ते ही इशाक उसका नाम उजागर कर देगा, इसलिए उसने इशाक को मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले में छिपा रखा था। महीने का पूरा खर्च सफेलकर ही उठाता था। जानकारी मिली है कि पुलिस का दबाव बढ़ने के कारण सफेलकर उसका ही गेम करने के चक्कर में था, क्योंकि उसका मुंह बंद होने के बाद सफेलकर का नाम लेने वाला कोई भी नहीं था। वह कोई निर्णय ले पाता उसके पहले ही पुलिस ने सफेलकर को दबोच लिया। उसके बाद बड़वानी जिले से इशाक की गिरफ्तारी हुई। उसने पुलिस को बताया कि सफेलकर हर महीने तीस हजार रूपए भेजता था। वह नहीं चाहता था कि इशाक कभी पुलिस के हाथ लगे। सफेलकर की अध्यक्षता में चल रहे शिक्षा संस्थानों का नाम उजागर होने के बाद शहर में खलबली मच गई। सभी शिक्षा संस्थानों से उसे बेदखल कर दिया गया है। बताया जाता है कि उसके द्वारा बनाई गई श्रीराम सेना से भी लोग अब कतराने लगे हैं। उसके साथ संगठन में शामिल होकर रौब जमाने वाले अब श्रीराम सेना के नाम से भी कंधे काट रहे हैं। उन्हें डर है कि कहीं सफेलकर के चक्कर में वो भी किसी प्रकरण में ना फंस जाए। मनीष श्रीवास हत्याकांड में पुलिस ने एक और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। पकड़ा गया आरोपी हंसापुरी निवासी विनय और गोलू बाथो बताया गया है। इस प्रकरण में धीरे धीरे नए नाम उजागर हो रहे हैं। सख्ती से पूछताछ करने पर इशाक और रंजित ने गोलू बाथो का नाम उगल दिया। तुरंत क्राइम ब्रांच की टीम ने उसे गिरफ्तार कर लिया। बताया जाता है कि मनीष की हत्या के अलावा विशाल पैसाटेली की हत्या में भी गोलू सहभागी था, इसलिए पुलिस ने उसे भी गिरफ्तार कर लिया। उसे न्यायालय में पेश किया गया। अदालत ने पाँच दिन की पुलिस हिरासत मंजूर की है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।